देखिए, Bihar में हो गई है ठंड की एंट्री और रविवार यानी आज पटना समेत इन जिलों का मौसम जो है वो सुहावना बना रहेगा। Bihar के सभी जिलों में मौसम शुष्क बना रहेगा। पटना में आज कहीं कहीं बादल छाए रहेंगे। इस दौरान दिन के तापमान में सामान्य से एक से दो डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, जबकि रात के तापमान में किसी प्रकार का बदलाव नहीं देखने को मिलेगा। वहीं नवंबर के पहले सप्ताह से ठंड बढ़ने की पूरी संभावना जताई गई है। तो पटना समेत पूरे Bihar में Monsoon की वापसी हो चुकी है। Bihar में अब ठंड ने दस्तक दे दी है। आज Bihar के किसी भी जिले में बारिश होने की संभावना नहीं है और सभी जिलों में मौसम शुष्क बना रहेगा। पटना में आज कहीं कहीं बादल छाए रह सकते हैं। इस दौरान दिन के तापमान में एक से दो डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, जबकि रात के तापमान में किसी प्रकार का बदलाव नहीं देखने को मिलेगा। वही बात करें ठंड की, तो नवंबर के प्रथम सप्ताह से ठंड बढ़ने की पूरी संभावना है। अधिकतम तापमान जो है वो चौंतीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र की रिपोर्ट के अनुसार पटना का मौसम इस समय बेहद सुहावना है। किसी भी जिले में रविवार को बारिश की कोई संभावना नहीं है। आईएमडी से मिली जानकारी के अनुसार पटना में आगे भी बारिश की कोई संभावना नहीं नजर आ रही है। राजधानी पटना समेत 11 जिलों में दिन के समय धूप खिलने के साथ साथ बीच बीच में बादल आते जाते रहेंगे। हालांकि रातें और सुबह के समय हल्की ठंड जरूर महसूस होगी। मौसम विभाग के मुताबिक पटना में अगले 15 दिनों तक बारिश के कोई आसार नजर नहीं आ रहे हैं। इसका मतलब है कि Bihar समेत पूरे देश के सभी राज्यों से Monsoon की वापसी हो चुकी है। जी हां, देखिए, इस साल Monsoon में औसत से कम बारिश हो रही थी, लेकिन सितंबर माह ने उस कमी को भी Bihar में पूरा कर दिया। तो कुल मिला जुलाकर Monsoon ने अपना काम कर दिया, लेकिन अब Monsoon की वापसी हो चुकी है। मौसम विभाग के मुताबिक पटना में अगले पंद्रह दिनों तक बारिश के कोई आसार नजर नहीं आ रहे हैं। मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक सोनी कुमारी ने आईएमडी दिल्ली के हवाले से बताया है कि Bihar से Monsoon वापस हो चुकी है। इस वजह से बारिश की गतिविधियां बेहद कम हो गई हैं और पटना में इस समय मौसम शुष्क बना रहेगा। रविवार को सुबह की शुरुआत हल्की सिहरन के साथ हुई और गंगा किनारे के इलाकों में ठंड का एहसास हुआ है। सुबह छह बजे के आसपास जो तापमान रहा था वो तेईस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। जैसे जैसे दिन चढ़ेगा तेज धूप के कारण तापमान में बढ़ोतरी होगी। दोपहर 12 बजे तापमान 33 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने का अनुमान है और दोपहर 2 बजे से 34 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है। हालांकि इसके बाद तापमान में धीरे धीरे गिरावट भी होगी। आसमान साफ रहने से तेज धूप और हल्की गर्मी का अनुभव हो सकता है, लेकिन बीच-बीच में बादलों की आवाजाही राहत देती रहेगी। इसके साथ ही पछुआ हवा 10 से 12 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी, जो मौसम को और भी खुशनुमा बना देगी।